देश के आर्थिक राज्तानी मुंबई से बड़ी ख़वर सामने आई है। मुंबई के बैंडरा टर्मिनस रेलवे स्टेशन पर ट्रेन में चरते समय याक्तियों की भीड बढ़ने से अफ्रात अफ्रीका महौल बन गया। ये वाक्या बांदरा गोरख को ट्रेन में चर्णने के दोरान हुआ। बता दें कि इस भगदर में करीब दस लोग के घायल होने की खबर है जिनने इलाज के लिए भावा अस्पताल में भरती कराया गया है। वही आठ घायलों की हालत स्थिर है और दो की हालत गंभीर बताई जा रही है। घायलों की संख्या और बढ़ने की आशनका भी है। घायलों का वीडियो भी सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हो रहा है। इसमें लोगों के चपल और जूते और बागी सामान भी रेलवे की पत्रियों पर बिखरा पड़ा दिख रहा है। बैंडरा टर्मिनस रेलवे स्टेशन पर रविवार सुभे तीन बचे के करीब ये घटना हुई प्लात्फॉर्म नमबर एक पर जियारा भीड थी। यात्री 22921 नमबर की बैंडरा गोरपूर एक्स्प्रेस ट्रेन का इंदजार कर रहे थे जिसके सुभे 5 पेश कर 10 मिनिट पर रवाना होने का समय था। इस दोरान जब ट्रेन आई तो चहने की जल्दी में भगदर मज गई। बीमसी के आपदा प्रवंधक प्रकोष्ट की ओड से दी गई जानकारी के अनुसार अस्पताल में चिकिस्सा अधिकारियों ने पुष्टी की है कि 10 खायल यात्कियों को भारती कराये गया है। इनमें से 2 के हालत गंभीर बताई जा रही है जबकि 8 स्थिर है। वहीं साथ से की आखो देखी बता रहे शक्स का कहना है कि भारी भीर के चलते महौल बिगडा और चारो तरफ अफरात अफ्रीसी भज गई। सब जर्नल नहीं था सब जर्नल था उसमें सब लोग चड़ने के लिए आये थे अब इतना हजारों संक्या पप्लिक था सब्सक्राइब। फिलाल अधिकारी भगदर के कारणों की जाज कर रहे हैं। सुत्रों की तरफ से बताये गया है कि ट्रेन में सामान इश्रेणी के डिब्बे थे। जब ट्रेन प्लाटफॉर्म पर आ रही थी तो यात्रियों ने चरती ट्रेन में चर्णे की कोशिश की। इसी के चलते भगदर मचने की आशन काज़त आई जा रही है। NBT और लाइन की रुपोर्ट